नमस्कार दोस्तों, सरकारी जॉब्स हिंदी में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज की वीडियो में हम पढ़ेंगे औद्योगिक क्रांति के बारे में। आपने मेरी इससे पहले वीडियो देखी होगी कल। दोस्तों, आपको बता देता हूँ कि एक वीडियो में आप इसे पूरा नहीं पढ़ सकते। वो मेरी फर्स्ट वीडियो थी, ये मेरी सेकंड वीडियो है। तो आप मेरी सभी वीडियो देखिएगा, आपकी समझ में आ जाएगा। तो कल मैंने आपको समझाया था औद्योगिक क्रांति क्या है। यहाँ पर मैं कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आपको बताऊंगा और कुछ जानकारी यहाँ पर आपको दूंगा। दोस्तों, आपने औद्योगिक क्रांति पढ़ी होगी और आप कुछ जानकारी के लिए मेरी वीडियो देख रहे हो, तो यहाँ पर मैं आपको जानकारी सही दूंगा और अच्छी जानकारी दूंगा जिससे आपकी समझ में भी आ जाए। दोस्तों, आपको बताना चाहेंगे औद्योगिक क्रांति की शुरुआत इंग्लैंड से हुई। अब ये शुरुआत इंग्लैंड से ही क्यों हुई, तो सभी के मन में सवाल होगा कि औद्योगिक क्रांति की शुरुआत जो है इंग्लैंड से क्यों हुई। तो आपको बता देते हैं कि औद्योगिक क्रांति की शुरुआत इंग्लैंड से इसलिए हुई क्योंकि इंग्लैंड के पास उपनिवेशों के कारण कच्चे माल और पूंजी की अधिकता थी। औद्योगिक क्रांति की शुरुआत सूती वस्त्र उद्योग से हुई। दोस्तों, इस क्रांति में जो प्रमुख आविष्कार थे उस समय काफ़ी आविष्कार हुए, आपको पता भी होगा, आपने पढ़ा भी होगा। यहाँ पर जो है मैं आपको बता देता हूँ कि इस क्रांति में जो है अधिकता कैसे आई। दरअसल जो आविष्कार थे उनके नाम मैं यहाँ पर आपको बता देता हूँ, क्योंकि यह भी एक इम्पोर्टेंट पॉइंट है और यहाँ पर इससे रिलेटेड क्वेश्चन आ जाते हैं। दोस्तों, आप यह भी सोच रहे होंगे कि मैं एक ही वीडियो में क्यों नहीं समझा दिया इतनी सारी बातें। तो मैं आपको बता देता हूँ कि मैं एक वीडियो में नहीं डाल सकता क्योंकि वीडियो लंबी हो जाती है, मुझे अपलोड करने में काफ़ी समस्या होती है। चलिए इंपॉर्टेंट पॉइंट की तरफ आते हैं जो हम आपको समझा रहे हैं। दोस्तों, जो पहला जो आविष्कार है वो है स्पिनिंग म्यूल, दूसरा स्पिनिंग जेनी, तीसरा जो है फ्लाइंग शटल, आपने इनके बारे में सुना होगा, और स्पिनिंग फ्रेम, पावर ल्यूम। दोस्तों, ये जो है उस समय के जो वस्त्र सूती वस्त्र उद्योग है उसे आगे बढ़ाने में काफ़ी इनसे मदद मिली। दोस्तों, अगर आप औद्योगिक क्रांति के बारे में जानना चाहते हो तो आपको ये पढ़ना चाहिए। उस समय का एक प्रमुख आविष्कार है जो आप सभी जानते होंगे, तो यह आविष्कार का नाम है भाप का इंजन। दोस्तों, आपने भाप के इंजन के बारे में पढ़ा होगा, ये उसी समय का आविष्कार है। इसका उपयोग उस समय गहरी खान जो होती थी उनसे पानी को बाहर फेंकने के लिए किया जाता था। तो यहाँ पर जो है इसका कार्य और भी कामों के लिए किया जाता था।
दोस्तों, औद्योगिक क्रांति की थ्योरी इतनी बड़ी है कि आपको मैं एक वीडियो में बता ही नहीं सकता। यहाँ पर जो है वीडियो भी बड़ी हो जाती है। तो दोस्तों, यहाँ पर जो है कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं और यहाँ पर जो मैंने आपको बताए हैं और इनसे जुड़े कुछ क्वेश्चन भी बनते हैं। यहाँ पर आपने देखा होगा कि औद्योगिक क्रांति कहाँ से हुई, कब हुई। औद्योगिक क्रांति के दौर में इंग्लैंड का प्रतिद्वंदी जर्मनी था। आपने ऐसे बहुत से क्वेश्चन पढ़े होंगे। ओके, तो इस वीडियो में आपको मैंने जितनी जानकारी हो सकता था दी। आपको अच्छी लगी हो वीडियो तो लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि हम आपकी पढ़ाई के लिए वीडियो बना रहे हैं यहाँ पर। दोस्तों, एक फर्स्ट पार्ट है जो इससे पहले हमने अपलोड किया था, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप देख लीजिए अगर आपने नहीं देखा हो। ओके।